नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं CTET के स्पेशल क्वेश्चन जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आप एक बार ये वीडियो पूरी देख लेते हैं तो आपके 40 से 50 नंबर पक्के हो जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
पहला प्रश्न है, आत्मा का विज्ञान किसको कहा जाता है? ए दर्शन शास्त्र को, बी प्राणी शास्त्र को, सी भूगर्भ विज्ञान को, डी मनोविज्ञान को। सही जवाब है मनोविज्ञान को। अगला प्रश्न है, शिक्षा को राष्ट्रीय एकता किस स्वतंत्रता सेनानी ने कहा? A Mahatma Gandhi, B Khan Abdul Ghaffar Khan Gandhi, C Maulana Azad, D Jawaharlal Nehru. सही जवाब है जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न है, खेल प्रणाली के जन्मदाता हैं? ऑप्शन ए फ्रोबेल, बी ट्रमन तथा मिलर, सी जीन पियाजे, डी वाइगोत्स्की। सही जवाब है फ्रोबेल। अगला सवाल है, विद्यार्थी शिक्षक के माध्यम में कैसा संबंध होना चाहिए? ए कोई संबंध नहीं होना चाहिए, बी पिता शिशु जैसा संबंध होना चाहिए, सी एक शिक्षक के अतिरिक्त कोई भी संबंध नहीं, डी पूर्णतः शिष्य जैसा। सही जवाब है पिता शिशु जैसा। अगला प्रश्न है, छात्र द्वारा गलत उत्तर देने पर एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? ए छात्र को डांटना, बी उसको उत्तर देने के लिए बाध्य करना, सी छात्र को दंड देना, डी छात्र को सही उत्तर बताना चाहिए। सही जवाब है छात्र को सही उत्तर बताना चाहिए। अगला प्रश्न है, बालकों के लिए कौन सी विधि से सिखाना उपयोगी होता है? ए व्याख्यान विधि, बी प्रदर्शन विधि, सी लेखन विधि, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है प्रदर्शन विधि। अगला प्रश्न है, बच्चे के पूर्व विचारों में नए विचारों का समावेश हो जाने को कहा जाता है। ए समायोजन, बी उत्तर समायोजन, सी निर्माण, डी सात्मीकरण। सही जवाब है सात्मीकरण। अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की ने बालक के विकास हेतु महत्वपूर्ण योगदान निम्न में से किसका बताया है? ए समाज, बी छात्रावास, सी विद्यालय, डी घर। सही जवाब है समाज।
अगला प्रश्न है, लॉरेंस कोहलबर्ग ने पूर्व नैतिक अवस्था की आयु सीमा क्या बताई है? ए दो से चार वर्ष तक, बी जन्म से दो वर्ष तक, सी जन्म से चार की वर्ष, डी बाल्यावस्था से पूर्वावस्था तक। सही जवाब है जन्म से दो वर्ष तक। अगला प्रश्न है, अत्यधिक जटिल समाजीकरण किस अवस्था में पाया जाता है? ए बाल्यावस्था में, बी शैशवावस्था से बाल्यावस्था तक, सी ए तथा बी दोनों में, डी किशोरावस्था में। सही जवाब है किशोरावस्था में। अगला प्रश्न है, बी एवं डी तथा सा एवं वाज अंतर या भेद ना कर पाने वाले छात्र किस अधिगम से पीड़ित होते हैं? A dyslexia, B dysgraphia, C aphasia, D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है डिसलेक्सिया। अगला प्रश्न है, बालक के समाजीकरण की प्रक्रिया कब से प्रारंभ हो जाती है? ए बाल्यावस्था में, बी किशोरावस्था में, सी पूर्व किशोरावस्था में, डी जन्म से। सही जवाब है जन्म से। अगला प्रश्न है, संवेग निम्न में से किसका एक महत्वपूर्ण तत्व है? ए विश्लेषण, बी समस्या, सी ए तथा बी दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है विश्लेषण। अगला प्रश्न है, यौन संबंधी समस्या किस अवस्था में संवेदनशील होती हैं? ए किशोरावस्था में, बी बाल्यावस्था से किशोरावस्था तक, सी प्रौढ़ावस्था में, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है किशोरावस्था में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ के अनुसार शिक्षा में शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? ए उत्प्रेरक के रूप में, बी मित्र के रूप में, सी लीडर के रूप में, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है उत्प्रेरक के रूप में। अगला प्रश्न है, टर्मन तथा स्टन ने बुद्धि को माना है। ए योग्यता संरक्षण, बी अभाज्य तथा अखंड इकाई, सी परिवर्तनीय इकाई, डी निर्णायक इकाई। सही जवाब है अभाज्य तथा अखंड इकाई। अगला प्रश्न है, जब शारीरिक दोषों के कारण उत्पन्न कठिनाइयों से बालक को सामाजिक स्वीकृति प्राप्त नहीं होती है तक उसके मनोवैज्ञानिक दोषों में भी वृद्धि होती है, किस विद्वान का मत है? ए कोलबर्ग का, बी वाइगोत्स्की का, सी गलफोर्ड का, डी डीजी फोर्स का। सही जवाब है डीजी फोर्स का। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील शिक्षा की अवधारणा में महत्वपूर्ण योगदान किसका है? A John Dewey, B John William, C Johnson, D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है जॉन डीवी।
अगला प्रश्न है, वृद्धि के अनुरूप बच्चों में रुचि हो जाती है। ए स्थिर, बी स्थायी, सी बहुमुखी, डी अनियंत्रित। सही जवाब है बहुमुखी। अगला प्रश्न है, बौद्धिक विकास में सहायक है। ए अंग्रेजी भाषा में शिक्षण, बी हिंदी भाषा में शिक्षण, सी मातृभाषा में शिक्षण, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है मातृभाषा में शिक्षण। अगला प्रश्न है, यदि कोई छात्र स्कूल से भाग जाता है तो शिक्षक को चाहिए कि ए छात्र के कारण, छात्र से कारण पूछकर उसे दूर करने का प्रयत्न करें, डी कठोर दंड देंगे, सी प्राचार्य को सूचित करेंगे, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है छात्र से कारण जानकर उसे दूर करने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न है, अनुभव को प्रकट करने का माध्यम है। ए आत्मा से, बी स्व अध्ययन से, सी भाषा से, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है भाषा से। अगला प्रश्न है, विद्यालय में सामाजिक एवं सांस्कृतिक गतिविधियों द्वारा किसी कौन सी शिक्षा दी जाती है? ए सामाजिक स्थापना की, बी सामाजिक यथार्थ की, सी सामाजिक चिंतन की, डी सामाजिक व्यवहार की। सही जवाब है सामाजिक व्यवहार की। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम मुक्त खुला विद्यालय की स्थापना कब हुई? ए उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, बी उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में, सी उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में, डी उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। सही जवाब है उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर शिक्षा की सिफारिश निम्न में से किसने की? ए राधाकृष्ण आयोग, बी कोठारी आयोग, सी नई शिक्षा नीति, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है नई शिक्षा नीति। अगला सवाल है, छात्रों को अभिव्यक्ति के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य के लिए शिक्षक को चाहिए कि ए छात्रों को व्याख्यान करे, छात्रों को प्रश्न ना पूछने दे, छात्रों से अधिकाधिक प्रश्न पूछे, छात्रों को गृह कार्य अधिक दे। सही जवाब है छात्रों से अधिकाधिक प्रश्न पूछे। अगला प्रश्न है, पत्र पत्रिकाओं तथा समाचार पत्रों के माध्यम से छात्रों में विकसित की जा सकती है। ए सामाजिक चेतना, बी अधिगम में रुचि, सी संवेगात्मक त्रुटि, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है सामाजिक चेतना। अगला प्रश्न है, भूल भुलैया प्रशिक्षण के लिए उचित आयु होती है। ए छः से बारह वर्ष, बी दो से आठ वर्ष, सी पाँच से दस वर्ष, डी तीन से पाँच वर्ष। सही जवाब है पाँच से दस वर्ष।
अगला प्रश्न है, खिलौनों की आयु कहा जाता है? ए शैशवावस्था को, बी बाल्यावस्था को, सी उत्तर बाल्यावस्था को, डी पूर्व बाल्यावस्था को। सही जवाब है उत्तर बाल्यावस्था को। अगला प्रश्न है, बच्चे किस अवस्था में कहानियां सुनने में अधिक रुचि रखते हैं? ए किशोरावस्था में, बी शैशवावस्था में, सी उत्तर शैशवावस्था में, डी बाल्यावस्था में। सही जवाब है बाल्यावस्था में। अगला प्रश्न है, 3 से 12 वर्ष तक बाल्यावस्था का काल किस विद्वान द्वारा माना जाता है? ए जीन पियाजे द्वारा, बी वाइगोत्स्की द्वारा, सी ब्रेन द्वारा, डी हरलॉक द्वारा। सही जवाब है हरलॉक द्वारा। अगला प्रश्न है, अवसरों में प्रतिकूलता के कारण किशोरों में उत्पन्न होता है? ए द्वंद्व, बी हर्ष, सी सामाजिक सौहार्द, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है द्वंद्व। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जीवन में शिक्षा का कार्य होता है? ए राष्ट्र को नियमित करना, बी राष्ट्रीय एकता का विकास करना, सी राष्ट्र का एकीकरण करना, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है राष्ट्रीय एकता का विकास करना। अगला प्रश्न है, बुद्धि प्रशिक्षणों के रूप में कौन जाना जाता है? ए जीन पियाजे, बी ड्रेवर, सी को तथा ब्रेन, बी डी बिने। सही जवाब है बिने। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसको सुप्त वर्षा की अवस्था कहा जाता है? ए बाल्यावस्था को, बी पूर्व किशोरावस्था को, सी किशोरावस्था को, डी उपरोक्त सभी को। सही जवाब है किशोरावस्था को। अगला प्रश्न है, एकांत में विश्वास रखने वाला बालक क्या कहलाता है? ए अंतर्मुखी, बी बहुमुखी, सी अल्पमुखी, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है ए अंतर्मुखी। अगला प्रश्न है, यदि कोई बालक समायोजन नहीं कर पा रहा तो उसका कारण है? ए भय, बी तनाव, सी द्वंद्व, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, अधिगम का मुख्य चालक कहलाता है? ए कुसंग, बी अभिव्यक्ति, सी अभिप्रेरक, डी अभिप्रेरणा। सही जवाब है अभिप्रेरणा। अगला प्रश्न है, सकारात्मक प्रेरणा का अर्थ है? ए कार्य को दूसरों के कहने पर करना, बी कार्य को दंड भय के कारण करना, सी कार्य को अपनी इच्छा से करना, डी कार्य को भयभीत होकर करना। सही जवाब है कार्य को भयभीत होकर करना।
अगला प्रश्न है, प्रेरणा का स्वरूप होता है। ए केवल नकारात्मक, बी केवल सकारात्मक, सी नकारात्मक तथा सकारात्मक दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है नकारात्मक तथा सकारात्मक दोनों। अगला प्रश्न है, सामाजिक कार्यों में विशेष रुचि रखने वाले को कहा जाता है। ए सामाजिक, बी बहुमुखी, सी समुखी, डी सामाजिक तत्व। सही जवाब है बहुमुखी। अगला प्रश्न है, बालकों में सामाजिक विकास का महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? ए धर्म, बी जाति, सी प्रथाएं, डी आनुवांशिकता। सही जवाब है आनुवांशिकता। छात्रों के उच्चारण को सही करने के लिए अध्यापक को चाहिए कि ए अध्यापक शब्दों को लिखे, बी छात्रों को गृह कार्य दे, सी शिक्षण के समय स्वयं स्पष्ट उच्चारण करे, डी सही उच्चारण न करने वाले छात्रों को दंड दे। सही जवाब है शिक्षण के समय स्वयं स्पष्ट उच्चारण करे। अगला प्रश्न है, गृह कार्य नहीं दिया जाना चाहिए। ए बारह वर्ष से अधिक आयु वाले बच्चों को, बी बारह वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को, सी दस वर्ष से अधिक आयु वाले बच्चों को, डी दस वर्ष तक के आयु वाले बच्चों को। सही जवाब है दस वर्ष तक के आयु वाले बच्चों को। देश में उच्च शिक्षा संचालन का दायित्व किसका है? A N C T E, B N C E R T, C U G C, D C B S E. सही जवाब है सी बी एस ई। अगला प्रश्न है, सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र के तहत निम्न में से किन तथ्यों का अध्ययन किया जाता है? ए समाज का अध्ययन, बी सामाजिक संबंधों का अध्ययन, सी मानवीय संबंधों का अध्ययन, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, शिक्षण पद्धति और पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु को कहा जाता है। ए पुस्तक, बी कक्षाध्ययन, सी पाठ्यचर्या, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है पाठ्यचर्चा। अगला प्रश्न है, सामाजिकरण एवं सामाजिक तथा मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया किस विद्वान का मत है? A Watson, B Spearman, C Bro, D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है वाटसन। अगला प्रश्न है, बुद्धि व मानसिक योग्यता है जिसके द्वारा हम किसी उद्देश्य की पूर्ति या किसी समस्या का समाधान करने के लिए संबंधित वस्तुओं एवं विचारों को सोचते हैं। किस विद्वान का मत है? ए पाई, बी को, सी लंडो, डी रेक्स नाइट। सही जवाब है रेक्स नाइट।
अगला प्रश्न है, अनुबंध द्वारा विकास की प्रक्रिया को सरल बनाया जा सकता है। ए हाँ, बी नहीं, सी कह नहीं सकते, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है हाँ। अगला प्रश्न है, यदि किसी छात्र को मौखिक रूप से सीखने तथा अपने विचारों को व्यक्त करने में कठिनाई होती है तो उस छात्र को कौन सा अधिगम आ सकता है? A dysphagia, B aphasia, C phobia, D उपरोक्त सभी। सही जवाब है अफेजिया। अगला प्रश्न है, किसका मत है कि बालकों में सोचने की योग्यता सफल जीवन के लिए आवश्यक है? ए क्रो तथा को, B John Williamson, C Gates, D Ewer. सही जवाब है क्रो तथा को। अगला प्रश्न है, किंडरगार्टन प्रणाली के जनक कौन हैं? A Gijubhai, B Froebel, C Thurstone, D Russell. सही जवाब है फ्रोबेल। अगला प्रश्न है, बालक का विकास प्रारंभ होता है। ए गर्भावस्था में, बी शैशवावस्था में, डी कक्षा में, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है गर्भावस्था में। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारतीय शिक्षा पद्धति की प्रमुख विशेषता है। ए धार्मिक शिक्षा, बी गुरुकुल आश्रम पद्धति, सी मौखिक शिक्षा, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, प्राथमिक शिक्षा सुधार हेतु कौन सा कार्यक्रम चलाया गया? ए पत्राचार शिक्षा कार्यक्रम, बी सर्व शिक्षा अभियान, C operation black board, D Shiksha Mitra. सही जवाब है ऑपरेशनल ब्लैक बोर्ड। अगला सवाल है, बाल्यावस्था में शिशु निम्न में से कौन सा दृष्टिकोण अपनाना शुरू करता है? ए सहयोग, बी नकारात्मक, सी काल्पनिक, डी सांसारिक। सही जवाब है सांसारिक। अगला प्रश्न है, द्वितत्व सिद्धांत किससे संबंधित है? ए संज्ञानात्मक सिद्धांत से, बी बुद्धि के सिद्धांत से, सी अधिगम के सिद्धांत से, डी शिक्षक सिद्धांत से। सही जवाब है बुद्धि के सिद्धांत से। अगला प्रश्न है, सीखने की अंतिम अवस्था के अंतर्गत सीखने की गति क्या होती है? ए अनिश्चित गति, बी तीव्र गति, सी अति उच्च गति, डी धीमी गति। सही जवाब है धीमी गति। अगला सवाल है, यदि बालक कोई यौन प्रवृत्ति का अपराध करता है तो आप ए उसे कठोर दंड देंगे, बी उसकी शिकायत उसके अभिभावक से करेंगे, सी नजरअंदाज करेंगे, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है उसकी शिकायत उसके अभिभावक से करेंगे।
अगला प्रश्न है, विकलांग बालकों के अंतर्गत कौन से बालक आते हैं? ए गूंगे बालक, बी नेत्रहीन बालक, सी शारीरिक विकलांग बालक, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है उपरोक्त सभी।
आज इस वीडियो में हमने डिस्कस किए हैं CTET में जो कॉमन क्वेश्चन है, हर लेवल में आने की पूरी पूरी चांस होते हैं। ऐसे ही वीडियो के लिए देखते रहिए HSSC GURUJI YouTube channel को। Thank you.